नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। इस वक्त जो समाचार आ रहा है वो है दिल्ली से श्रीगंगानगर आ रही निजी बस के दुर्घटनाग्रस्त होने का। दिल्ली से रात्रि को चली टांटिया ट्रैवल्स की एक बस हरियाणा में उस वक्त दुर्घटना का शिकार हो गई जब वो बहादुरगढ़ के सांपला के नज़दीक पहुंची। बस के सामने से आ रही कार बस से भिड़ गई। दुर्घटना इतनी ज़बरदस्त थी कि कार के परखच्चे उड़ गए। मिली जानकारी के अनुसार यह दुर्घटना करीब साढ़े बारह बजे हरियाणा के बहादुरगढ़ के नज़दीक हुई। बस यहां दिल्ली से चलकर पहुंची थी कि सामने से आ रही कार से भिड़ंत हो गई। दुर्घटना के साथ ही कार चालक ने मौके पर ही दम तोड़ दिया। दुर्घटना होने से बस में बैठी सवारियों में हड़कंप की स्थिति मच गई और सभी बस से बाहर निकल आए। दुर्घटना के बाद रास्ते पर जाम की स्थिति बन गई, क्योंकि पुलिस के आने से पहले वाहनों को हटाया जाना भी उचित नहीं था। मौके पर पहुंची पुलिस ने जाम को खुलवाया, वहीं दुर्घटनाग्रस्त वाहन को भी जब्त कर लिया। बस संचालकों द्वारा सवारियों को लाने के लिए अन्य बस की व्यवस्था की गई, जिसके चलते सवारियों को परेशानी का सामना भी करना पड़ा, क्योंकि इस व्यवस्था में दो तीन घंटे लग गए। जिन सवारियों को आज प्रातः गंगानगर पहुंचना था, वे तीन घंटे की देरी के साथ गंगानगर पहुंचे।
ताज़ा तरीन खबरों के लिए Fighter News को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई न्यूज़ अपडेट होते ही आपके फ़ोन की घंटी बज जाए।
Once again.